नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बत्तीस वर्ष की महिला के पाम का आंसर्स करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, आगे गवर्नमेंट जॉब के विषय में इनको जानना है, क्या सरकारी नौकरी प्राप्ति के योग हैं? पहली क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, आगे पारिवारिक दृष्टिकोण से ज़िंदगी कैसी रहेगी? तीसरा क्वेश्चन, गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रही हैं तो वो मैंने पहले डिस्कस किया था। पॉलिटिक्स के विषय में इनको जानना है कि पॉलिटिक्स लाइन में कैसे योग है, फैमिली इनकी जुड़ी हुई है पॉलिटिक्स के क्षेत्र से। तो निश्चिंत रहे, आपके सारे विषयों पे मैं आपको उत्तर करूंगा। और दूसरी बात तो ये मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग कन्फ्यूज़न में ना रहे। मैं इस विषय पर एक नहीं दो दो वीडियो में चर्चा कर चुका हूँ, क्यों महिलाओं का भी राइट हैंड देखा जाता है। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो यूट्यूब पर यही आप सर्च करके उस वीडियो को देख सकते हैं। कोशिश करूँगा कि उस लिंक को मैं प्रोवाइड कर दूँ, क्यों महिलाओं का भी राइट पाम देखा जाता है। तो ये इनका क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन से पहले, सुनने से पहले मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। ऐसी हथेली, ऐसी हथेली अगर किसी भी महिला की हो जाए तो ये अपने घर के लिए लकी होती है, नो डाउट, क्योंकि रेखाएं ज़्यादा नहीं है। दूसरी इस केस में क्या होता है ना, काफ़ी मेहनती, काफ़ी ज़्यादा मेहनती, ये मेहनत कश पाम है। इसमें आप मेहनत करने से कभी पीछे नहीं हटोगी। और जिस भी घर में मेहनत होगा और घर की लक्ष्मी माता बहनें वो मेहनत करेंगी, वो घर हमेशा हमेशा आगे बढ़ेगा लाइफ में। ये एक बहुत बड़ी चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको। अब आगे कितना बढ़ेगा वो चीज़ें भी मैं आपको डिस्कस करना चाहूँगा कि मान लो आपने मेहनत कर दिया बहुत ज़्यादा, आप उम्मीद कर रहे हैं आपके पास सौ रुपये आएंगे। डिपेंड कहाँ पर करेगा कि आपको सौ रुपये आएंगे या हज़ार रुपये आएंगे, आपके भाग्य से। आपकी भाग्य भी अच्छी होनी काफ़ी ज़रूरी है। अब इस हथेली पर क्या चीज़ें हैं कि भाग्य रेखा तो है, नो डाउट है, बट इस भाग्य रेखा में ना पावर थोड़ा कम है। समझिएगा मेरी बात को, भाग्य रेखा है बट थोड़ा पावर कम है इसमें। और पावर कम रहने से क्या होता है कि जो फल भाग्य रेखा का मिलना चाहिए वो फल नहीं मिल पाएगा। इतनी अच्छी भाग्य रेखा होने के बावजूद भी इस केस में थोड़ा कम फल मिलेगा, लेकिन चिंता की आवश्यकता नहीं है। क्या है कि जीवन के लास्ट पीरियड में तकरीबन पचपनवें वर्ष के बाद भाग्य रेखा ने बहुत ही स्ट्रांग मोड़ लिया है और इस एज में ये कहना एकदम अनुचित नहीं है। और थर्टी सिक्स के बाद भी आपकी भाग्य रेखा ने अच्छा मोड़ लिया है। यहाँ पर तकरीबन आपके थर्टी सिक्स तक थोड़ी परेशानी की बात है इस भाग्य रेखा के रिगार्डिंग। जो चीज़ें मिलनी चाहिए इस भाग्य रेखा के अकॉर्डिंग, या फिर आपने जो मेहनत किया आपको उसके आधार पर जो सम्मान या जो प्रतिष्ठा या जो पैसे मिलना चाहिए उसमें ये कमी करा देता है। तो थर्टी सिक्स के बाद ये चीज़ें एकदम सही हो रही हैं, तो ये अच्छी चीज़ है। दूसरी, बहुत ज़्यादा गद्देदार अवस्था नहीं है हथेली पर, मध्यम स्तरीय है, तो इस केस में मेहनत ज़्यादा कराती है। राजयोग तो सबकी हथेली पे होता है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, बिना राजयोग के आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे।
अब आपका एक क्वेश्चन हो सकता है कि आपने कह दिया कि सबके हथेली पर राजयोग है तो सब अरबपति बन जाएँगे, लेकिन मैंने ये कहा कि सबके हथेली पर राजयोग है, नो डाउट, लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि उस राजयोग का फल कितना मिल रहा है। समझिएगा, अगर आपकी हथेली पर एक राजयोग हुआ तो सर्वाइव कर लोगे लाइफ में, आगे बढ़ोगे, मेहनत करके कमा लोगे। दो रहा थोड़ा ज़्यादा कमाओगे, तीन रहा उससे थोड़ा ज़्यादा कमाओगे, चार रहा उससे थोड़ा ज़्यादा कमाओगे। मतलब कितना है और किस अवस्था का है वो डिपेंड करता है। अब होरोस्कोप की थोड़ा सा बात मैं लाना चाहूँगा, कंफ्यूजन में रहने की आवश्यकता नहीं है, इस चीज़ को थोड़ा सुन लीजिएगा, समझ जाइएगा। बहुत की कुंडली में ना बहुत तरह के राजयोग होते हैं, गजकेसरी योग, पंच महापुरुष योग, शश योग, मालव्य योग, बुध प्लस आदित्य योग, ये सब कुछ राजयोग की श्रेणी है जो कि उत्तम राजयोग की श्रेणी में आती है। तो ये एक कुंडली में भी देखने को मिलता है हंड्रेड परसेंट। मैंने ऐसी कुंडली देखी है और वो बहुत आगे है, वो करोड़ों के मालिक हैं, अरबों के मालिक हैं। तो ये राजयोग की अवस्था भी, चंद्रमंगल राजयोग, ये राजयोग की अवस्था भी हर एक कुंडली पर देखने को मिलती है। हर एक नहीं, एक आधा कुंडली या फिर करोड़ों कह लो कि लाखों में एक कुंडली या फिर कह लो करोड़ों में एक कुंडली, जो जिस राज्यों की मैंने चर्चा की है। तो इस केस में क्या होता है कि व्यक्ति को फल मिलता है। एक राजयोग ने उसको दिया एक करोड़, दो ने दे दिया दस करोड़, तीन ने दे दिया सौ करोड़। समझिएगा मेरी बात को। अब इसका फल कैसे मिलता है थोड़ा सा इसको और मैं क्लियर करना चाहूँगा। बाकी एक मैं सोच ही रहा हूँ कि एक एपिसोड में कुंडली के एनालिसिस पर लाऊं ताकि आप लोग की कुछ भ्रांतियाँ दूर हों। तो आपका जब कुंडली में सारे ग्रह अच्छे रहते हैं, ये सब जो राजयोग बनते हैं ना, जैसे मालव्य आपके शुक्र के द्वारा बनता है, चंद्रमंगल राजयोग जो कि विराट कोहली के कुंडली में और बिल गेट्स के कुंडली, दोनों के कुंडली में है, चतुर्थ और दसम भाव से संबंध बना रही है चंद्रमंगल राजयोग। ये राजयोग भी देखने को मिलता है, ये भी अच्छी उत्तम राजयोग की श्रेणी में आती है। ये राजयोग बनता है चंद्रमा और मंगल के द्वारा। तीसरा राजयोग आपका बुध प्लस आदित्य, सूर्य और बुध के द्वारा। चौथा राजयोग आपका गज केसरी योग, बृहस्पति और चंद्रमा के द्वारा। पांचवा राजयोग आपका शश योग जो कि आपके शनि के द्वारा। तो ये कुछ राजयोग की श्रेणी है। अगर मैंने कहा कि ये एक कुंडली में प्रेजेंट है तो समझिएगा आपकी चंद्रमा भी अच्छी है, आपकी मंगल भी अच्छी है, आपकी बृहस्पति भी अच्छी है, आपकी चंद, आपकी सैटर्न शनि भी अच्छी है, आपकी सूर्य बुध भी अच्छी है, आपके मैक्सिमम ग्रह अच्छे हैं। तो जब आपकी शुक्र भी अच्छी है, मालव्य योग उसके द्वारा बनी, तो मान लो जब आपकी मैक्सिमम ग्रह अच्छे हैं तो उसकी महादशा अंतर्दशा होती है। शुक्र की महादशा बीस वर्षों की होती है और आपकी सैटर्न की अठारह वर्षों की होती है, चंद्रमा की दस वर्षों की, मंगल की सात वर्षों की। तो इस केस में क्या होता है कि ये समय आपका बहुत ही अच्छा बीतता है आपके जीवन पर। तो जब आपका पूरा समय अच्छा बीतेगा तो स्टेप बाय स्टेप तो आप आगे ही बढ़ोगे ना, पीछे हटने की बात कहाँ से आई।
तो स्थितियों को देख के ही बताया जाता है। अब उस बीच में क्या होता है, कोई लोग पचास करोड़ रुपए कमा लिया और पता चला उसकी अंतर्दशा आ गई उसकी कुंडली में राहु की, और राहु उनका बहुत खर्च के स्थान में बैठा हुआ या फिर बहुत खराब अवस्था में बैठा है। तो उस केस में क्या होगा कि उस केस में आपके सारे पैसे चले जाएँगे, आप कर्ज में चले जाओगे। बहुत ऐसी हथेली या कुंडली आती है हमारे पास जो पचास पचास करोड़ के कर्ज में, सत्तर सत्तर करोड़ के कर्ज में कहाँ से आती है? वो वहाँ से आती है। समझिएगा मेरी बात को। अब आप बोलोगे गुरुजी इसका, इस चीज़ का पता हाथ से कैसे चलता है? एकदम चलता है। आपकी राहु लाइन आपको बता देती है, आपकी भाग्य रेखा में डिस्टर्बेंस आपको बता देती है, आपकी शु, आपकी सूर्य रेखा प्रबल या फिर सूर्य रेखा में कुछ नेगेटिव इंपैक्ट या कुछ नेगेटिव निशान आपको बता देती हैं। अब आप पूछोगे इन सारे योग का पता हाथ से कैसे चलता है? एकदम चलता है। आपकी ग्रहों की स्ट्रेंथ बता देती है, ग्रहों में चमक बता देती है, ग्रहों पर बनने वाले कुछ अच्छे इंडिकेशंस बता देती है, जीवन रेखा पर बनने वाली प्रोग्रेस लाइन बता देती है, भाग्य रेखा की उच्चतम अवस्था बता देती है, भाग्य रेखा पर बनने वाले फिश बता देती हैं, केतु पर्वत पर फिश, सूर्य पर फिश, बुध पर फिश, चंद्रमा पर फिश, मंगल पे अच्छे लाइन्स स्क्वायर, ये चीज़ें बता देती हैं। तो वो टैली करना पड़ता है, देखना पड़ता है। तो इस चीज़ को मैं ज़्यादा नहीं बढ़ाऊंगा। आई होप आपने इस चीज़ को समझा होगा। एक नॉर्मल जानकारी आपको दी गई। बोलने लगूँ तो एक दिन भी कम है। तो मैं उस स्थिति से किसी का भी हाथ एनालिसिस करता हूँ, तो किसी का हाथ बुरा नहीं है। इस चीज़ को आप एकदम माइंड से निकाल दें कि मेरी हथेली पर ये नहीं है, वो नहीं है। वो जो अरबपति खरबपति लोग होते हैं ना, वो एक दो ही होते हैं, और जो जनरल ज़िंदगी जीने वाले लोग होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा है। मैं भी उसी में हूँ और ऐसे बहुत से लोग हैं जो उसी में हैं। तो हमें इस चीज़ को समझना पड़ता है कि हम किसके लिए बने हैं, और आपका उम्मीद ही आपको बहुत परेशान करता है, समझिएगा ना। तो कहीं ना कहीं ठीक है, आप ये सोच रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, किसी को मिलता है किसी को नहीं मिलता, सोचनी बुरी बात नहीं है, लेकिन पहले अपने कार्य को करने के बाद सोचिए। जो आपका प्राथमिकता है, जो आपकी पहली प्राथमिकता होनी चाहिए, अपने घर को देखना, अपने माता-पिता को देखना, अपने भाइयों को देखना, उस चीज़ को करने के बाद ही कुछ एक्स्ट्रा करने का सोचिए, क्योंकि वो आपका बेस है। और अगर आप अपने बेस को भूल के आगे बढ़ रहे हैं ना, तो आप वहीं पर अनसक्सेस कर रहे हैं। चलिए, इस विषय पर मैं एक बहुत ही अच्छी वीडियो लाने वाला हूँ, क्योंकि आप इसको ज़्यादा बड़ा नहीं करते, आप लोग बोर हो जाइएगा। तो सबसे बड़ी बात है कि इस हथेली के विषय में चर्चा कर रहा हूँ और ये काफ़ी उम्मीद लगा के बैठी होंगी कि हमारे विषय में बताया जाए, तो इसलिए मैं इसको भी यहीं पर ख़त्म करता हूँ, बंद करता हूँ। बताऊँगा किसी समय मैं इस विषय पर एक वृहद चर्चा करूँगा किसी वीडियो में। तो इनकी जो हथेली बता रही है ना, ये गुलाबी है। अगर आप ठीक से फील करें इस हथेली को तो ये गुलाबी है और गुलाबी है और स्क्वायरिस भी है। तो इस केस में क्या होता है कि धन की आगमन रहती है, लेकिन जब आपकी गद्देदार कम होना, इनके राज्यों का फल 25 टू 30 परसेंट आ रहा है। तो जीवन में सुख सुविधा रहेगी, लेकिन मध्यम स्तरीय, समझिएगा चीज़ को।
दूसरे स्क्वायर स्पाम है तो मध्यम एज के बाद सफलता मिलने के आसार है। और गवर्नमेंट जॉब के विषय में इनको जानना था तो उस जॉब के लिए आपके हथेली पर योग बन रहे हैं, क्योंकि आप अगर ठीक से फील करो ना तो एक तकरीबन आपके थर्टी ईयर्स में एक प्रोग्रेस लाइन थी, एक थर्टी फोर में भी अगर आप ठीक से देखो ना तो वो चीज़ें आपको दिखेंगी, ये कुछ प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है। तो थर्टी में और थर्टी फोर में, तो थर्टी फोर में कुछ प्राप्ति, सफलता प्राप्ति के योग बन रहे हैं और आपकी सूर्य रेखा भी डेवलपिंग स्टेज में बन रही है। तो क्लर्क लेवल के लिए, क्लर्क लेवल के लिए आप काफ़ी एलिजिबल हो, इस चीज़ की जॉब की प्राप्ति आपको होने के चांसेस हैं, वो हथेली भी आपकी बता रही है। तो प्रयास करें, होने के चांसेस हैं। सूर्य रेखा अगर आप ठीक से फील करो तो डेवलपिंग स्टेज में मुझे दिख पा रही है। और ये इन्होंने मेहंदी लगाया है, कोई कलर समझ के गलत फहमी में मत रहना। ये इनका एक ही क्वेश्चन था बाकी आगे के विषय में, पॉलिटिक्स के विषय में। तो पॉलिटिक्स के विषय में आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, वो आप इसमें अपना नसीब मत आजमाओ, समय वेस्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपकी बृहस्पति में आप प्रधानता आपको धोखा देगी। छोटे पॉलिटिक्स पद के लिए, आप छोटे पॉलिटिकल पद के लिए आप जा सकती हो, क्योंकि मैंने ग्राम पंचायत मुखिया, जिला पार्षद, इन सब की हथेली का देखा है, इन सब इन सब की हथेली मैंने देखा है, बहुत ही देखा है, इवन रोज़ ही देखता हूँ। तो मैं इस चीज़, इसलिए इस चीज़ के विषय में बताना चाहता हूँ कि आप उस चीज़ के लिए तो आप एलिजिबल हो, अगर आप गांव के लेवल में पॉलिटिक्स में जाओगी या फिर जिला के लेवल में, जिला पार्षद तक, उस चीज़ के लिए आप कर सकती हो। लेकिन इससे आगे के लिए ना, विधायक की भी हथेली मैंने देखी है, एमपी की भी देखी है, और ये चीज़ मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरी वीडियोस यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं, आप जाके देख सकते हैं। ये मत समझिएगा कि मैं ऐसे ही फेंक रहा हूँ। तो इस और उनकी वो मेरे पर इतना ट्रस्ट करते हैं कि उन्होंने अपनी वीडियोस बनाने के लिए मुझे अलाउ कर दिया। तो कहीं ना कहीं सबकी हथेली मैंने देखी है, तो इसलिए इस केस में मैं बताना चाहूँगा आपको कि उसके योग में थोड़ी कमी है, बाद बाकी आप नीचे के पोस्ट के लिए ट्राई कर सकती हैं। तो ये इनका कुछ क्वेश्चंस था, बाकी मैं इनके हथेली का पूरा पूरा एनालिसिस करूँगा, वहाँ से सारी स्थितियों को क्लियर करूँगा बहुत अच्छे तरीके से, और इनके विषय में यह पूरी जानकारी मिलेगी। तो सर्वप्रथम इनकी हथेली जैसा बताया गया एकदम स्क्वायर पाम है और पिंक हुई है, तो धन की आगमन रहेगी, मध्यम स्त्री है। घरों में मूलतः स्ट्रेंथ है तो राज्यों कारक का फल आएगा, लेकिन मेहनती है तो ऐसे लोग कभी मेहनत करने से दूर नहीं भागेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। फिर देखिए इनके थंब स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व का परिचय करा रही हैं, तो ऐसी महिलाएं भी कभी झुकने का नाम नहीं लेती, ये झुकेंगी नहीं। अगर इनको गुस्सा नहीं आए तो फिर ठीक है, गुस्सा आ जाए तो बहुत ही गंदे टाइप का आता है, तो गुस्सा में मैं आपको एक सजेशन दूंगा, परहेज करने की आवश्यकता है। डिज़ायर्स के बस ये है कि परिवार ठीक रहे, मैं ठीक रहूँ, और उसके बाद से इनको कुछ और भी करना है, जो कि मोटी मोटी लाइन्स है, तो वैसा कोई बहुत विशेषतम इनका सपना नहीं होगा, इतना ही सपना होगा कि मैं एक अच्छा लाइफ जी लूँ। एक लाइन है तो कहीं ना कहीं ये कुछ करना चाहती हैं, ये आपकी व्हील पावर, आपको सपोर्ट लेने का किसी से मन नहीं करता, आप खुद में ही इतनी इंडिपेंडेंट हो कि आपको कुछ करना है, ये इनके दिमाग में चलती हैं। और व्यक्तित्व तो स्ट्रांग थंब होने के बाद करा ही देती है कि आप झुकना तो आपके डिक्शनरी में ही नहीं है कि आप कभी झुको। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी है, तो ऐसे इंसान काफ़ी समझदार होते हैं, समझदारी से कार्य करना पसंद करते हैं। बृहस्पति की हल्की अप्रधानता थोड़ी पारिवारिक टेंशन या फिर परिवार के इन लॉस या जो आपके सगे संबंधी है या जो बड़े बुजुर्ग हैं परिवार के ही रिगार्डिंग, उसमें थोड़ी अनबन की, या आपके समकक्षी जो आयु के लोग हैं उससे भी थोड़ी बहुत अनबन की स्थिति बन सकती है।
फिर देखिए इनके हथेली पर इनकी जुपिटर फिंगर, ये भी ठीक है, सन फिंगर बड़ी है तो मेहनती है नो डाउट, क्योंकि सन फिंगर और सैटर्न फिंगर अगर स्ट्रेंथ में अच्छी है तो आपको मेहनती दर्शाती है। दूसरा बृहस्पति की फिंगर सीधी है, लंबी खड़ी है, तो आपको लीडर या फिर आपको किसी के अंदर कार्य करना पसंद नहीं होगा, आपको एक लीडरशिप में कार्य करना पसंद होगा। ये चीज़ें आपके बृहस्पति बता रही हैं। बृहस्पति फिंगर बड़ी होने के बाद थोड़ा ईगो आर्ट की प्रॉब्लम रहती है, इंसान दूसरे की बातें ज़्यादा ही दिल पर ले लेता है और इससे इसको काफ़ी ज़्यादा सोचने का सामना करना पड़ता है। लेकिन खड़ी लाइन्स है, बखूबी है, तो ये लाइन्स आपको बेसिकली काफ़ी अच्छा बना रही है दिल से। दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, कोई आपसे प्यार से बात करे तो आप भी उनसे प्यार से ही बात करोगे, लेकिन दूसरे ही पल अगर कोई आपसे गलत तरीके से बात करे तो आप भी उनसे वैसे ही बात करोगे। सैटर्न सूर्य की अटैचमेंट है तो कहीं ना कहीं आपके कैलकुलेटिव पर्सनालिटी को शो करनी है। बुध फिंगर बड़ी है तो कम्युनिकेशन में कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर मैंने एक चीज़ आपको बताई अर्लियर कि पॉलिटिक्स के नॉर्मल स्तरीय योग हैं, गाँव लेवल पर या फिर जिला लेवल पर कार्य आप कर सकते हैं, मध्यम स्तरीय जॉब, मध्यम से थोड़ा नीचे। तो इसलिए ये बात कही गई हमारे द्वारा, तो इसका रीज़न ये भी था कि आप अपने बातों को रख पाएंगे दूसरे के पास, दूसरे के समक्ष अपनी जो भी आपकी बातें या जो भी आपके दिल में फीलिंग्स है उसको बखूबी रख पाएंगे। बृहस्पति इनकी यहाँ से बाहर है तो घर से बाहर का तो वैल्यू मान मिलता है, लेकिन घर में ही कुछ ऐसे मेंबर्स होते हैं जिन्होंने आपको धोखा दिया होता है। अगर इस आयु का मैं डिनोट, आयु का अगर मैं आकलन करूँ तो तेईस वर्ष से लेकर अट्ठाईस वर्ष के बीच में। फिर देखिए यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती और भाग्य रेखा आपकी बहुत अच्छी बनी तो विदेशी धरती से धन लाभ या फिर फॉरेन की यात्राओं के योग है या फिर आपके हस्बैंड को इसके द्वारा फायदा होगा अगर आप नहीं जाती हैं तो। ये लाइन में कभी भी बन रही इनके हथेली पर। दूसरा यहाँ से बाहर है तो मेहनत का फल मिलेगा। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है। तो देखिए क्या है ना कि आपको इस हथेली पर थोड़ा सन लाइन मिसिंग दिख रहा होगा, फिर भी आपको ये मन में एक सवाल आ रहा होगा कि गुरुजी ने बताया है इस चीज़ को। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जिस भी हथेली पर आपको लाइन ऑफ एजुकेशन प्रेजेंट दिखेगी ना, उस हथेली पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि सूर्य लाइन प्रेजेंट ना हो। समझना मेरी बात को। तो ये पिक ये नहीं ले पाएंगे, इनके हथेली पर ये सूर्य लाइन होगी ज़रूर। अब उसके बाद का मैं आपको बताऊँ तो इनकी सूर्य के पोर्शन अच्छे तो नेम फेम तो इनको चाहिए, बुद्धि भी काफ़ी अच्छी, तो बुद्धि विवेक में किसी प्रकार की परेशानी नहीं है और स्मरण शक्ति भी अच्छी है, मेहनती भी है, मेहनत भी कर ही नहीं होगी। मंगल अच्छी है, अगर मैंने मेहनती कहा तो आपकी एनर्जी यहाँ से साबित हो रही है तो आप काफ़ी एनर्जेटिक हो और विशेषतः इन लोग को स्वास्थ्य की परेशानी कभी नहीं होती, साफ सुथरा हथेली है, ज़्यादा कोई टेंशन होता भी नहीं देखने में। इस हथेली वाले लोग को एकदम कह दो कि जीवन भर आपका स्मूथली कट जाएगा, कोई राहुल लाइन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है और समय समय पर प्रोग्रेस लाइन है तो समय समय पर आपको उन्नति मिलती रहेगी। अगर इसी हथेली पर आपकी भाग्य रेखा बहुत स्ट्रांग हो जाती, सोने पर सुगंध वाली बात होती, मन चाहे कामयाबी या मन चाहे सफलता के योग बनते आपके जीवन पर। लेकिन फिर भी प्रोग्रेस लाइन है तो थर्टी सिक्स के बाद आपकी हथेली पर योग बनेंगे जो कि आपको बहुत तरक्की पर ले जाएंगी। और मंगल स्ट्रांग लॉजिकल है, धार्मिक लॉजिकल है और प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होती है इन लोगों में, एनर्जी काफ़ी अच्छी पाई जाती है और ज़मीन ज़्यादा अपना खुद का ये बना भी लेती है। चंद्रमा अच्छी है तो व्यक्तित्व काफ़ी अच्छा है इनका। बहुत ही केसेस में शांत रहने का ही प्रयास करेंगे, बस कुछ ऐसे तत्व या फिर कुछ ऐसे आपके जीवन पर घटनाएं घटित हो जाएंगी जो कि आपको परेशान करेंगी, क्योंकि आपके बृहस्पति या प्रधान अवस्था में ये आपको चंद्रमा तो आपको बैलेंस कर रहा है नो डाउट, लेकिन कभी-कभी ये बृहस्पति आपको थोड़ा नैरो माइंडेड बना देगा, थोड़ा ज़्यादा सोचने पर मजबूर कर देगा, थोड़ा निराशावादी बना देगा, जिससे आपके अंदर जो बवंडर है ना, जो आपके अंदर एक चिंगारी जल रही है ना, वो बहुत बड़े आग का रूप ले लेगी। जलतियाँ तो चिंगारी हम सभी के दिल में है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, हमारी अंदर वो क्षमता होती है कि उस चिंगारी को हम ख़त्म कर दें, लेकिन इनकी बृहस्पति के अप्रधानतम अवस्था, जो चीज़ें मैं दिखा रहा हूँ इस यहाँ पर से, ये कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा टेंशन लेने पर मजबूर कर देंगी। इसके रिगार्डिंग आपको बेहतर उपाय दिया जाएगा। चंद्रमा अच्छी है तो फिर धन की आगमन अच्छी ही रहती है। बेसिकली इन लोग का समय कट जाता है, शुक्र भी प्रधान है। तो अगर मैंने फैमिली पर ज़्यादा जोर के कुछ बताया गया है तो ये शुक्र की वजह से है, तो आपकी बृहस्पति की वजह से है। तो थोड़ी फैमिली मेम्बर से अनबन की स्थिति अपने अपने नहीं होते इस केस में, और धोखा मिलने के भी चांसेस बनते हैं। शुक्र फिर ब्रॉड है तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है। मध्यम स्तरीय लग्जरी का सुख भी आपको मिल जाएगा। मंगल भी प्रधान है तो एनर्जी में कोई कमी नहीं है। मैं वही कह रहा हूँ ना कि गुस्सा इनको जब आएगा तो बहुत ज़्यादा आएगा, ऐसे जनरल केस में नहीं आएगा। ये वर्ड मेरे द्वारा यूज़ किया गया, इसका रीज़न था कि आपकी सारे इंडिकेशंस अच्छे हैं, बट एक इंडिकेशंस कभी कभार आपको परेशान करेंगे। फिर देखिए इनके हथेली पर जीवन रेखा प्रबल है, नो डाउट, एकदम ज़बरदस्त है। यहाँ पर से देखो तो हल्का कुछ फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन है जो कि मूलतः जीवन रेखा के साथ है। इसका आकस्मिक धन लाभ से कोई संबंध नहीं है। और ये आपकी जीवन रेखा के बल को इंक्रीज करेगा। Seventy plus five year plus इनकी दीर्घायु सेंस में आयु आ रही है, नो डाउट। और फिर इनके थर्टी फोर ईयर्स में बड़ी प्रगति के योग बन रहे हैं और आगे भी बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो कुछ एक फिफ्टी फाइव के ईयर में भी है, जो कि अगर आप ठीक से फील करो तो यहाँ पर से एक प्रोग्रेस लाइन, एक सॉरी भाग्य रेखा भी बहुत स्ट्रांग बनी हुई है और आगे भी इनकी बढ़ते हुए नजर आ रही है। तो आगे सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। थर्टी सिक्स के बाद की स्थिति काफ़ी अच्छी है, प्रयास करिए, जॉब होने के चांसेस हैं आपके हथेली वो बता रही है। और आपकी माइंड रेखा काफ़ी प्रबल है और हार्ट लाइन भी काफ़ी अच्छी है। तो बैलेंसिंग डिस्टेंस है तो इंसान दिल दिमाग का काफ़ी तेज़ होता है, इसमें कोई परेशानी नहीं है और कोई दबाव नहीं है। बेसिकली ये लोग ज़्यादा टेंशन लेते हैं नहीं, ये लोग इतना स्ट्रांग होते हैं ना कि इन लोग का क्या बताऊँ, वर्णन ही नहीं किया जा सकता। इमोशनल है, परिवार से प्यार करने वाले हैं, सबके लिए ये लोग इमोशनल नहीं रहते, सबके लिए ये लोग इमोशनल नहीं रहते। मनी ट्रायंगल के मिसिंग है, थोड़ी सी पैसे जमा करने में दिक्कत होगी, पैसे खर्च ज़्यादा हो जाएंगे जमा करने से, लेकिन हल्का धन भंडार है तो ऐसी महिलाएं पैसे जमा करने वाली होती हैं। इनका एक रहता है कि मैं पैसे जमा करके रखूँ। फेट लाइन कहना शुरू से गड़बड़ थी, शुरू से आपको भाग्य के रिगार्डिंग कुछ दिक्कतें आई होंगी, लेकिन थर्टी सिक्स से काफ़ी अच्छी हैं। आपकी इच्छाओं पूर्ति के लिए काफ़ी ज़्यादा कैपेबल हैं। अब क्या होता है ना कि अगर आपने जीवन में छत्तीस साल तक थोड़ा ख़राब बिताया ना तो आप बहुत सेंसेबल बन जाते हो। तो आप उस टाइप का सोचते भी नहीं हो कि मुझे अरबों चाहिए, खरबों चाहिए, क्योंकि इंसान अपने रिया जीवन के रियलिटी को पहचान लेता है। अब लोग गलत कहाँ बनते हैं? लोग गलत तभी बनते हैं या तो आपको गलत शिक्षा दी जाती है या फिर आप कुछ ज़्यादा ही उम्मीद कर लेते हैं। उसके इंडिकेशंस भी आपके हथेली पर होते हैं। तो जो हथेली मेरे पास आती है ना, उसको मैं बखूबी समझ लेता हूँ। हमारा तो कार्य ही ये है, हमारा तो कार्य ही ये है। मैं लोगों की मानसिकता को बहुत ही भली भांति समझता हूँ। तो ये इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण था। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।